हेलो एवरीवन, मैं Anuja Bhardwaj आज आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आई हूं और वो है हमारा one nation one ration card. ये आप सबको पता है कि ये जो कोरोना का समय है इसमें हमारे सामने बहुत सारी जानकारी सामने आई है। अब वो चाहे मेरी डिफेंस से रिलेटेड हो, चाहे वो मेरी गवर्नमेंट की schemes हो या मेरा मेडिकल रिसर्च से संबंधित हो, बहुत सारी बातें हमारे सामने आई हैं। समय समय पर हम उनकी आपके साथ में चर्चा भी करते हैं। तो आज की चर्चा का विषय है one nation one ration card. Scheme नई नहीं है, स्कीम तो बहुत पुरानी है, लेकिन अब ये कहा गया है कि अगस्त 2020 तक इस स्कीम के अंतर्गत 23 राज्यों को शामिल किया जाएगा और ये 23 राज्य आपका 67 करोड़ उपभोक्ताओं को कवर करेंगे, यानी कि बहुत बड़ी स्कीम हो गई, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है ये। अब ये जो स्कीम है इसका जो क्रियान्वयन कौन करता है, तो इसका जो क्रियान्वयन करता है वो आपके खाद्य सुरक्षा, सार्वजनिक वितरण और प्रणाली का जो डिपार्टमेंट होता है वो करता है। ये जो मिनिस्ट्री है ये लोग करते क्या है, ये जो भोजन हमारे पास में अवेलेबल है यानी सरकार के जो गोदाम में भरा हुआ है, ये इसको आपको गरीबों को रिलीज किया जाता है। अब सरकार के पास भोजन आता कहाँ से, पहले हम इसकी बात करते हैं। गवर्नमेंट रे, रेट डिक्लेयर करती है आपके market price, minimum support price declare करती है। वो जो मिनिमम रेट्स होते हैं उसके आधार पे जो आपकी मार्केट वैल्यू होती है उस आधार पे वो किसानों से अनाज खरीदती है। उन अनाजों को आपका बफर स्टॉक के फॉर्म में गवर्नमेंट के गोदाम से रखा जाता है। ये जो सारा कार्य है किसानों से खरीदना, बफर स्टॉक्स को मेंटेन करना, ये काम करता है एफसीआई। जी हाँ, वही एफसीआई जिसकी 1965 में स्थापना हुई थी। ये FCI food corporation of India के नाम से हम जानते हैं। तो ये आपका जो है ये डिसाइड करता है और ये इस तरीके से इसको अनाज को प्रिजर्व करते हैं। ये अनाज किस काम आता है, यदि मान लीजिए कहीं पे ड्रॉट आ जाए यानी कि सूखा पड़ जाए, कहीं पे बाढ़ आ जाए, फ्लड आ जाए, कहीं पे अर्थक्वेक यानी भूकंप आ जाए, या अभी जो चल रहा है कोरोना यानी पेंडेमिक, ऐसी कोई सिचुएशन है, ऐसे समय पे गवर्नमेंट के पास जो अनाज है वो उसको रिलीज करती है। जैसा कि आपको मालूम है कि इस समय की जो मेन समस्या रही है वो रही है पलायन। किसका? मजदूरों का। मजदूरों का जो भारी संख्या में पलायन हो रहा है एक राज्य से दूसरे राज्य, एक जिले से दूसरे जिले, ऐसे में एक समस्या आती है कि इनकी खाद्य सुरक्षा का क्या होगा, यानी कि जो इनका अधिकार है कि इनको भोजन प्राप्त होना चाहिए वो कैसे इनको अवेलेबल कराया जाएगा। जो ये सब्सिडाइज रेट पे भोजन लेते थे वो भोजन कैसे इन्हें मिलेगा। तो उसके लिए जरूरी है कि एक ऐसा मैकेनिज्म हो कि मजदूर कहीं भी जाए और उसको वो गवर्नमेंट की फैसिलिटीज को वो आपका लाभान्वित हो सके, उसको उसका अवेलेबल हो, उसका फायदा मिले। इसके लिए हमने ये देखा कि one nation one ration card इसके लिए बहुत ही माइलस्टोन का काम करेगा कि one nation one ration card जो स्कीम है इसमें कोई भी व्यक्ति कहीं पे भी हो वहां से वो गवर्नमेंट के जो शॉप्स हैं उनसे सब्सिडाइज रेट में भोजन अवेलेबल कर सकता है।
ये आपका जो खाद्य सुरक्षा अधिनियम आया था 2013 का, उसमें ये रेट डिसाइड की गई कि आपका दो रुपए और तीन रुपए, दो रुपए प्रति किलो में गेहूं और तीन रुपए प्रति किलो में चावल, ये गेहूं और चावल दो रुपए तीन रुपए के हिसाब से किस दिए जाएंगे आपके उपभोक्ताओं को। यहाँ से जो गरीब लोग हैं वो आपका सब्सिडाइज रेट में अपना ration card दिखा के खरीद सकते हैं। यहाँ पे एक और चीज कही गई कि आपका जो अंत्योदय अन्न योजना होती है, यानी कि जो सबसे ज्यादा पुअरेस्ट ऑफ द पुअर है, अत्यधिक गरीब है, उनके लिए अंत्योदय अन्न योजना है, जिसमें कि आपका रेट रखी गई है एक रुपए, दो रुपए और तीन रुपए। एक रुपए प्रति किलो में मोटा अनाज, यानी कि जिसको आप कोर्स क्रॉप कहते हैं, जो कि बाजरा, रागी, ये सब जो होते हैं। इसके अलावा आपका दो रुपए प्रति किलो में गेहूं और तीन रुपए प्रति किलो में चावल अवेलेबल कराया जाएगा। आपको मालूम है कि कच्चा तेल वगैरह ये सब भी अवेलेबल कराए जाते थे, बट अब जब गवर्नमेंट ने अपनी उज्ज्वला सिलेंडर योजना जो डलाई, जिसमें कि आप हर घर सिलेंडर की स्कीम रख रहे हैं, तो आप मना कर रहे हैं लोगों को प्रदूषण के वजह से कि आप घर में ये जो आपका ये है कच्चा तेल वगैरह या आप लकड़ी को जला के खाना न पकाएं। तो ये कई जगह तो शॉप्स पे अभी कच्चा तेल मिलना बंद भी हो गया है। कच्चा तेल मतलब आप जो केरोसिन की बात कर रहे हैं हम, तो ये सब मिलना बंद हो चुका है और इसकी बजाय हम सिलेंडर की schemes को लेके आ चुके हैं। अब ये जो स्कीम है इसमें ये कहा जा रहा है कि 81 करोड़ लोग कवर होंगे। ये देखिए, ये जो स्कीम है आपकी, इसमें 81 करोड़ लोग कवर होते हैं, बहुत बड़ा पॉपुलेशन का प्रोपोर्शन है। और गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वेलफेयर ऑफ द सिटीजन के लिए इस तरह की schemes लाई जाएंगी। अब ये जो आपकी निर्धन लोगों के लिए जो स्कीम है one nation one ration card, इसमें ये कहा गया है कि एक आपका ऑथेंटिकेशन होता है। जब भी कोई व्यक्ति राशन की दुकान पे जाएगा तो हर राशन की दुकान पे एक ईपीओएस सिस्टम होता है। ये ईपीओएस सिस्टम जो है आपका, पीओएस का मतलब है point of selling, point of sales करके जो है आपका ये शॉप का सेंटर का नाम दे दिया गया, ये पॉइंट ऑफ सेल है। इसमें ई लगा दिया यानी इंटरनेट। क्या है इंटरनेट का रोल कि जो भी आपका दुकानदार है, जो कि आपका इसमें क्या ले रहे हैं, यहाँ पे डीलर होते हैं जो कि गवर्नमेंट की ये सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत दुकान खोलते हैं, वो डीलर अपने पास में एक पीओएस मशीन रखेंगे जिसको ईपीओएस भी बोल देते हैं, क्योंकि इंटरनेट का इस्तेमाल होता है। और इसमें जो भी गरीब व्यक्ति यहाँ पे लेने आएगा राशन, उसका आधार कार्ड उसके साथ में रजिस्टर होता है। तो पहले इस मशीन से उसका आधार कार्ड नंबर अटैच किया जाएगा, उस नंबर को डालेंगे या स्कैन करेंगे और उसके बाद में उसके ration card से रिलेटेड सारी डिटेल उस दुकानदार के सामने होगी। इसके अनुसार उसको अनाज दिया जाएगा। आपने बोला ठीक है, ये तो एक सिस्टम हो गया जिसके द्वारा आप ईपीओएस सिस्टम के थ्रू आप अनाज दे रहे हैं। तो यहाँ पे ये one nation one ration card particularly क्या है? ये पर्टिकुलरली ऐसा है कि मान लीजिए दो राज्यों के लोगों ने पलायन किया, यानी कि यूपी से बहुत सारे लोग दिल्ली पहुंच गए या बिहार से बहुत सारे लोग यूपी पहुंच गए। ऐसे में जो स्टेट आपका डिस्टेंस कवर हुआ, इसमें क्या हुआ, जब एक व्यक्ति दूसरे राज्य में जाता है तो उसका ration card का पहले ये समस्या आती थी कि जो उसका मेन स्थान है रहने का, वहीं का ration card उसके पास होता था और वहीं वो इसकी सुविधा ले सकता था। दूसरे राज्य में उसका ration card नहीं चलता था। परंतु अब ये one nation one ration card के अनुसार वो व्यक्ति किसी भी राज्य में अपने ration card से राशन ले सकता है, लेकिन एक रेस्ट्रिक्शन है, वो ये है कि जब वो आपका इंटर स्टेट कर रहा है, यानी कि एक राज्य से दूसरे राज्य में जा रहा है, तो वो सिर्फ केंद्रीय जो योजनाएं हैं उनके लाभ से लाभान्वित होगा। वो राज्य ने अगर अपनी खुद से कोई वितरण प्रणाली चलाई हुई है, कोई स्पेशल स्कीम चलाई हुई है, उसका लाभ उसको नहीं मिलेगा, वो केंद्रीय योजनाओं का लाभ ले सकता है। जब आप ration card देखेंगे तो हर परिवार के सदस्य के अनुसार राशन का आवंटन होता है, प्रति व्यक्ति राशन होता है। अब ऐसे में अगर एक परिवार में से कोई एक व्यक्ति है, उस घर का मान लीजिए मेल सदस्य है और वो गया कहीं पे आपका बिजनेस करने या काम धंधा ढूंढने, उसका परिवार आपका बिहार में रह रहा है और वो व्यक्ति दिल्ली गया, तो ऐसे में वो दिल्ली में अपना one nation one ration card के अनुसार जो भी उसका एग्जिस्टिंग ration card है उसको दिखा के, उसकी एक कॉपी उसके पास होगी, उसको दिखा के वो वहां पे उसका आधार कार्ड से लिंक होता है, तो उसके आधार कार्ड का नंबर ईपीओएस मशीन में डाला जाएगा और दिल्ली में उसको उसके लिए जितना राशन आवंटित है वो मिल जाएगा। बाकी का जो परिवार जो कि उसका बिहार में रह रहा है या यूपी में रह रहा है दूसरे राज्य में, वो बाकी का परिवार जितने सदस्य होंगे उसके अनुसार उनका राशन उनको बिहार या यूपी जहां भी वो रह रहे हैं वहां पे मिल जाएगा। तो ये स्कीम इस हिसाब से तो बहुत अच्छी है कि जो व्यक्ति जहां रह रहा है वहीं पे वो राशन की दुकान का फैसिलिटी उठा सकता है। तो एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात इसमें यह कहा गया कि एक और हमने पोर्टल डेवलप किया है आपका अन्न वितरण पोर्टल। अब हम जो बात कर रहे हैं, एक और नई बात इसमें है अन्न वितरण पोर्टल में कि जो भी व्यक्ति कोई जहां पे रह रहा है वो अपने आसपास की दुकानों को भी सर्च कर सकता है कि राशन वितरण की कौन सी दुकान उसके आसपास है। इससे एक काम होगा, एक तो जो डीलर्स हैं उनमें कंपटीशन आएगा, वो अच्छा क्वालिटी का राशन रखेंगे, जो कि इस तरह की समस्याएं कई बार देखी गई हैं ड्यू टू करप्शन, कि वो राशन को जितना रिलीज होता है बांटने के लिए वो पूरा बंटता नहीं है और उसको जो नॉर्मल मार्केट है वहां पे रिलीज कर दिया जाता है, उसकी ब्लैक मार्केटिंग जिसको कह सकते हैं हम, उसे बेच दिया जाता है, जो कि आपके हायर रेट्स में मार्जिन लेके बेच देंगे और वो नॉर्मल मार्केट रेट्स में आप और हम खरीद लेंगे। जो गरीब लोग हैं जिनको इसका फैसिलिटी का फायदा मिलना था, जिनको वो राशन आवंटित होना था, उनको आउट ऑफ स्टॉक कह के जवाब दे दिया जाता है। कई बार ऐसा देखा जाएगा जो क्वालिटी होती है वो भी डाउन होती है। अगर क्वालिटी डाउन है तो आपको जो पोर्टल है आपका अन्न वितरण का, उसमें आप देख सकते हैं, आप उस डीलर के पास न जाके दूसरे डीलर पे चले जाएंगे, तो वहां पे आपका जब आपकी बिक्री ही नहीं होगी तो आपको अपनी क्वालिटी इंप्रूव करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे डीलर्स के बीच में कॉम्पिटिशन होगा, जो कि एक अच्छी बात है। दूसरी बात, एक कोई आपका उपभोक्ता है उसको सारी नॉलेज अवेलेबल हो जाएगी कि उसके आसपास कौन कौन सी दुकानें हैं, तो ये भी एक फैसिलिटी है।
अब यहाँ पे चैलेंजेस क्या है, समस्या क्या है जो सामने आएगी? समस्या ये है कि जब कोई व्यक्ति दूसरी जगह ट्रैवल कर रहा है और उसने गवर्नमेंट की स्कीम से फायदा लिया, लेकिन हर राज्य को अन्न वितरण जो एलोकेट होता है जो अन्न वितरण के लिए, वो तो फिक्स है। ऐसे में ये ट्रैकिंग बहुत ही मुश्किल हो जाएगी कि किस व्यक्ति ने कौन से राज्य में उसका फायदा उठा लिया। तो मान लीजिए ज्यादा लोग पलायन कर गए दिल्ली में, या बिहार से अगर वो व्यक्ति आपका बहुत सारे लोग आ गए दिल्ली में और वो वहां से राशन उठा रहे हैं, तो दिल्ली में कितना एक्स्ट्रा राशन अवेलेबल करवाना है सरकार को। ये एक सिस्टम बड़ा ही मैनेजमेंट इसके लिए जरूरी है कि जितना वितरण हो रहा है उस हिसाब से वहां पे आपकी सप्लाई भी होनी चाहिए, यानी जितनी डिमांड है उतनी सप्लाई में बैलेंस करना एक बहुत ही मुश्किल काम होगा। जो भी डीलर होते हैं उनके पास जनरली उनके राशन कार्ड्स के लोगों का डिटेल होता है, उनको ये अंदाजा होता है कि कितने राशन कार्ड वाले लोग हैं आसपास के जो उनकी दुकान से राशन लेते हैं, उसी रेशियो में वो अपने पास राशन अवेलेबल रखते हैं। तो एक समस्या ये आ सकती है। दूसरी समस्या, हमने अभी बात करी कि इस सम, इस वाली स्कीम में हम लोग ईपीओएस सिस्टम यूज करेंगे। ये जो ईपीओएस सिस्टम है, जो हमने बोला कि आपका इंटरनेट यूज हो रहा है, अब आपको मालूम है कि ये जो हमारी वितरण प्रणाली है, पहले से ही हमने ये देखा कि शहरों में तो लोग इसका लाभ उठा रहे हैं, परंतु गांव में इसका लाभ उतना नहीं उठा रहे हैं। लोगों में जागरूकता की कमी है, लोगों को जानकारी नहीं है, या उतनी वहां पे दुकानें अवेलेबल नहीं है, तो उसका तो विस्तार किया ही जा रहा है। लेकिन फिर भी ये समस्या आएगी कि one nation one ration card के अनुसार अगर कोई व्यक्ति वहां पे यूज करना चाह रहा है तो इंटरनेट अगर गाँव में आपको मालूम है कि बहुत दिक्कत होती है, कई बार गाँव में अच्छा इंटरनेट नहीं आता है, तो ऐसे में इस सुविधा का लाभ उठाने में उसको समस्या आ सकती है। एक तो ये दूसरी समस्या आने वाली है। तीसरी बात, जब हम ये स्कीम लॉन्च कर रहे हैं तो हमारा बहुत ही प्रॉपर मैनेजमेंट और ट्रैकिंग होना चाहिए आपका। इसके साथ में हमें ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि एक व्यक्ति यदि दूसरे स्टेट में जा रहा है तो तो उसे सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम का फायदा हो रहा है, लेकिन यहाँ पे उसे कोई भी उस पर्टिकुलर राज्य की, मान लीजिए यूपी से कोई दिल्ली गया तो उसे दिल्ली में जो स्कीम चल रही है उसका फायदा नहीं मिलेगा। यही अगर कोई व्यक्ति इंट्रा स्टेट कर रहा है, जो कि ज्यादा देखा जाता है, इंट्रा स्टेट में लोगों ने इस one nation one ration card से डेटाबेस जो आया है अभी करंट में, उससे ज्यादा फायदा उठाया है। इंट्रा स्टेट होता है इंटर डिस्ट्रिक्ट, यानी कि एक जिले से दूसरे जिले में गया। मान लीजिए आपका कोई व्यक्ति जयपुर से वापस दौसा गया या जयपुर से वापस जोधपुर गया, तो ऐसा कुछ होगा जिसमें एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि उन्हें उस राज्य की, यानी राजस्थान की जब मैं बात कर रही हूँ तो राजस्थान की सभी स्कीम का उनको बराबर फायदा होगा, चाहे वो जयपुर में हो चाहे वो जोधपुर में हो। तो ये है हमारा one nation one ration card. इसको अभी और डेवलप करने की हमें आवश्यकता है। जो इसके लूप होल्स हैं, जैसे कि इंटरनेट सर्विसेज की प्रॉब्लम और ज्यादा मैनेजमेंट और ट्रैकिंग, हमारा ये फैसिलिटीज को अगर हम अच्छे से कर लें तो ये आने वाले समय में बहुत ही सक्सेसफुल स्कीम रहेगी और कोई भी गरीब हमारे यहाँ इस तरह से भूखा नहीं सोएगा और जो स्टार्वेशन की प्रॉब्लम है वो भारत में से लगभग दूर हो जाएगी। Thank you.